ओम शांती 12-10-2022 के इश्विर्य महावाक्य हैं आज मीठी मीठी प्यारी प्यारी बाबा ने ज्ञान मुरलिया में हम बच्चों को कौन से ज्ञान प्रतनों से भरा? कुद को आत्मान श्यकर डेली मुरली डेली बाबा की क्लास जरूर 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 अटन करना हैं सौ काम छोड़ कर, सौ काम बाबा को सौप कर एक्तम फुरिष्टा बन कर रुखानी पिता के यह रुखानी महावाक्य जरूर सुने चिंतन करें मनन करें और अपना स्वकल्यान करें आज के मुरली का सार, बाबा ने कहा मीठे बच्चे, तुम्हें रूहानी कमाई में बहुत बहुत ध्यान देना है, सिर्पर बिकर्मों का बोज़ा बहुत है, इसलिए समय वेस्ट नहीं करना है, प्रेश्ण है मुरली का, जिन बच्चों का ध्यान रूहानी कमाई में होगा, उनकी निशानी क्या होगे बाबा ने उत्तर में कहा वह कभी भी जर्मुई जग्मुई में अपना समय बरबाद नहीं करेंगे शरीर निर्वाह करते हुए भी रोहानी कमाई में समय लगाएंगे कर्म में रहते हैं मन का लगाओ, मन का जोड जो मन यहां वहां भागता है उसे सिर्फ हो सिर्फ बाबा के ध्यान में लगाएंगे बाबा की याद में लगाएंगे रोहानी कमाई से ही कहते हैं कि कर्म में रहते शरीर निर्वाह के लिए कुछ भी करो नौकरी करो, बिजनेस करो, दुकान चलो, कुछ भी करो, धन्दे पे बैटो, लेकिन रोह की याद सदा रोहानी पिता के साथ लगी रहे सुबह उठकर बहुत बहुत प्यार से बाप को याद करेंगे बाबा से बिस्तर को छोड़ने से पहले, बिस्तार में आने से पहले, ऐसे नहीं कि उठते ही ब्रशादी में लग गए, ब्रशादी में लग जाएंगे, फ्रेशोने में लग जाएंगे, तब तक तो आपको जो स संसार के सांसार एक मोह हैं, उसमें फॉस जाएंगे, इसलिए आपको जैसे ही आँख खुलती है, जो है किसी भी समय पे आँख खुले, सबसे पहले उस बापों के बाप को, रुहानी बेहद के बाप को, उची जो हमारे उचते उच ग्यानसागर है, उस सर्वशिति मान बाप को याद करेंगे, और बहुत मीठे से, बहुत प्यार से कहेंगे, गुड मॉनिंग बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, खुब खुब शुक्रिया बाबा, ऐसी बाबा से खुब प्यार से रिहान करके गुड मॉनिंग कर लें, ये पूरा प्रक्रती, पांच तत्व, य जान सितारे ये सब सुन लेंगे हम उस परमात्मा को दिल से याद कर रहे हैं। तो बाबा कहते बहुत बहुत प्यार से बाप को याद करेंगे सुबाह। याद से आत्मा उड़ती रहेगी। दूसरा, वह बाप समान रहम दिल बन अपने उपर और सर्व के उपर रहम करेंगे, सब को बाप का परचे देंगे. गीत है तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो तुम्ही हो बन्धु सखा तुम्ही हो तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो तुम्ही हो बन्धु सखा तुम्ही हो बच्चों ने गीत में मात पिता की महिमा सुनी जैसे कोई घर में बच्ची रहते हैं तो मात पिता दादा होता है ना दादे से वर्सा मिलता है बाप द्वारा क्योंकि दादे की मिलकियत बड़ों की मिलकियत होती है तो यह भी सबसे बड़ा है दुनिया वालों को तो पता नहीं है, पता ही नहीं, बच्चों को पता है, तुमी हो माता, पिता तुमी हो, तो ये दादे के लिए शर्बत हैं, तो उनका परिच्रे देना पड़े, चाहे सम्मुख हो, चाहे चित्रों द्वरा हो, अब यहाँ दादा किसको कहा है? बाब का जो दादे का वर्षा बाब के द्वारा मिलता है तो ब्रम्हा मा हो गई ब्रम्हा को क्या किया है दादा ने अडॉप्ट किया है बाब दादा एक खठी है ना तो बाब के द्वारा दादे का वर्षा हमें मिलता है बाबा केती, इस तरह उनका परिचे देना पड़ी, चाहे सम्मुखो, चाहे चित्रों द्वारा, चाहे प्रोजेक्टर द्वारा, तो दादे का परिचे देना बहुत जरूरी है, आज बाबा ने अपने आपको दादा इस्तिमाल किया है, मुरली में है ना, तो दादा को जरूर याद करो और प्रोजेक्टर जैसे भी लेकिन उस दादी का परिचे जरूर जरूर देना है। संबंध है, और फिर प्रजापिता प्रहमा से क्या संबंध है? तो पहले-पहले शिव का चित्र दिखाना चाहिए, फिर है लिखत। जो प्रदर्शनी पर समझाते हैं वा मेक्जीन भी बनाते हैं, तो पहले-पहले परिच्रे देना है, गीता में लिखा हुआ है भगवान ब बुद्धि कहां चड़ी जाती है परम्धाम में सबसे होचा है, परम्मपिता, पर्मात्मा निर्याकार शिव बाबा, शिव अर्थात सर्व कल्यांकारी विश्व पिता, सर्व आतमाओं का पिता पर्मपिता फिर ब्रह्म्ह, विष्णु, शंकर फिर यहां आओ तो जैसे घर में मात पिता और दादा बैठे होते हैं वह है हदका यह है बेहदका चित्र सहत सारी लिखते होनी चाहिए, फर्क भी बताना चाहिए कि अनेक मनुष्य हठ योग सिखाते आए हैं और एक परमात्मा राज योग सिखाते आए हैं जिससे मुक्ती जीवन मुक्ती मिल रही है यहां है है ही एक निराकार परमतिता परमात्मा शिव भगवान वाच की बात जैसे लोकिक माबाप दादा बच्चों की बुद्धी में याद पढ़ते हैं, पढ़ते हैं की नहीं हूँ बहु तुम्हारी बुद्धी में भी ऐसे है यह सिर्फ पारलोकिक है, वह है लोकिक, तुमको निश्य है, कि यह है शिप बाबा, हमारा बाप है, तो उनको याद करना चाहिए, परन्तु बच्ची भूल जाते हैं, टाइम बहुत वेस्ट करते हैं, वेस्ट, टाइम नहीं करना चाहिए, क्योंकि विकर्मों का बोज्जा स पर बहुत है, कोई एक जन्म का नहीं, बाबा ने कई बार कहा, कि बच्चे, तुम्हें इस एक जन्म का तो छे वर्ष की आई, उसे लगभग सब कुछ याद है, कि आपने कुछ अच्छा बुरा जो भी कर्म, विकर्म, या किसको दुख दिया, या कुछ पाप विकर्म की तो वह आपको याद है, वो तो आपको सच्छे दिल से मुझे पता नहीं है, लेकिन आपको जो जन्म जन्म पवांतर द्वापर से आपके सर पर जो पाप विकर्मों के बोच्छा है, उनको भी तो हिसाब किताब चुक्तु करना होगा, तो उनका भी तो आपको कमाई, यहा आप यह सारे कल्प के लिए कमाई कर सकते हैं, तो जादा से जादा पुर्शार्थ कर, जास्ती याद में रहो, तो जास्ती तुम्हीं पुर्णी आत्मा बनने का मौका बाबा मिल देते हैं, अच्छा, बाबा केते हैं, बहुत बोजह है, सिर पर आत्मा में खाद पड़ ग स्वर्ग और नर्क के गोले बड़े अच्छे मशुहूर हैं, आप सभी ने देखा होगा, नहीं देखा होगा, तो आप गूगल पर सर्च करिए, अगर सेंटर पर नहीं जा सकते हैं, तो कि स्वर्ग और नर्क के गोले बड़े अच्छे तरीके से उसमें समझाया हुआ है, क्रिश्न के चित्र पर समझाया है आप जब 7 days का कोर्स प्रमकुमारी कोर्स का आप डालेंगे न गूगल में सर्च करेंगे तो पूरे 7 days का कोर्स आ जाएगा उसमें चित्र भी साथ में दिये रहते हैं तो आप उन चित्रों से समझ सकते हैं बाबा कहते हैं नर्क के गोले पर लिख देना चाहिए कि यह है रावड राज प्रष्टाचारी दुनिया और स्वर्ग के गोले पर लिखो कि यह है श्रेश्टाचारी दुनिया तो टाइम चड़ती कला उतरती कला का भी चित्र है बाबा केते हैं इस तरह से लिख दो ना कि तो टाइम क्या करना है बाबा केते चड़ती कला है एक और उतरती कला है तो टाइम लिखना चाहिए कि स्वर्ग इतना समय और नर्क इतना समय तो स्वर्ग बाबा रचते हैं आधा कल्प और आधा कल्प होता है नर्क तो द्वापर से नर्क की शुरू आत तो हो जाती है, रावड राज्य तो शुरू हो जाता है, दुख में तो हम आ जाते हैं, जैसे ही भक्ती शुरू ही वैसे ही हम तो दुख में आ जाते हैं रात में, तो बाबा के ते यह सब उसमें लिखना चाहिए न, कि 25 सुवर्ष तो बाबा ने देखू, कई बार कहा है, और आप चित्रों में जरूर देख पाएंगी कि 1250 वर्ष जो है, आज फिर रेपेट करती हूँ, सतियोग, 1250 वर्ष तेरत त्रेता योग, सतियोग में थोड़े कम जन्म और जास्ती उमर, त्रेता योग में थोड़े जादा जन्म और थोड़ी आयू में कमती होती, अर्थात गोल्डन से हम सिल्वरेज में जाते हैं, फिर ये हो गए आधा कल 25 वर्ष, 1250, 1250 का ये त्रेता और सतियोग खतम हुआ, फिर दौपर आया 1250 लेकिन वहां हम वाम मार्ग में गिर्क का कामचिता पर बैठ काली आत्माएं बन जा जाते हैं, फिर वहां 1250 वर्ष का तो चलता है दौपर लेकिन उसमें विकारों से जास्ती जन्म और जो उमर होती है, वो कौपर में हो जाती है, जैसे डेर सो, सबा सो, फिर वहां 120, 130, 100, 100 मान दीजिए, क्योंकि कौपर एज में, फिर नर्क में कोई उमर का ठीकाना नहीं ह सबसे जास्ती विकार, सबसे जास्ती जन्म, सबसे जास्ती मृत्यों विकारों में गिर करके एकदम ही कलाले सो जाते हैं, तो ऐसे फिर बारा सो पचास वर्ष का कल यूग, ऐसे टोटल पच्छे सो वर्ष और पच्छे सो वर्ष पांच हजार, तो ऐसे पांच हजार का टो उतर्तिकला का भी चित्र है क्योंकि उतर्तिकला में 5000 वर्ष और चर्तिकला एक सेकंड में तो यह जंप हो गया अब एक सेकंड कैसे कहेंगे जिस दिन जिस समय जिस पल में आपने आत्मा को समझ लिया और प्रमात्मा को समझ लिया उसके साथ में जिस समय जिस सेकंड में आप ना संबंध जोड लिया, बाप और बच्चे का रिष्टा समझ लिया, उसी दिन आपकी चड़तिकला हो गई, तो यह जंप हो गया, यह मुख्य बात समझाने की है, फिर है विराट रोप जिसमें, ब्राम्हन चोटी श्वरिय सामप्रदाय है, ब्राम्हा मुखत्वारा रच्चा हुआ, तुम्हारा ब्राम्हन कुल मशहूर है, सर्वोत्तम है, देवताओं से भी श्रेष्ट है, तो सबको समझाने के लिए यह चित्र बहुत जरूरी है, वराइटी धर्मों का जाड़ है, बहुत वह भी अच्छा है, बच्चों को स्वा दर्शन चक्रधारी बनना है, आत्मा का कैसे 84 में चक्र घूंता है, तो स्वा, दर्शन, चक्रधारी, हाथ के चक्र की बात नहीं, आत्मा के चक्र की बात है, तो चक्र का भी ज्यान देना है, कि चक्र कैसे फिरता है, ब्रम्हा, सरस्वती का, हीरो, हीरोईन का पाट कैसे है तो गोले का भी चित्र बड़ा होना चाहिए, मैं बहुत एक डेड़ घंटा प्रोजेक्टर दिखाना चाहिए, क्योंकि मनुशी इन बातों में ठक जाते हैं, बाबा, बाबा कहते हैं, जैकि बाबा की पढ़ाई है ही सेवन डोइस में, बाबा सेवन डेस का एक घंटे, तीन गंटे, चार गंटे में कोर्स करा सकते हैं, बाबा ने क्या किया है, एक एक घंटे का साथ रोज के भट्टि रखहे हैं, उस भट्टी में बाबा पकाते हैं, देखिए, बाबा बच्चों को कितना कितना मुपद करते हैं, कि बच्चों को सुनातो सतियोगी राज्य Kerry, और पूरे चारों तीनों का और चारों युगों का हमें लेसन बेहद की हिस्ट्री जोगरफी पढ़ा रहे हैं, बाबा हमें बेहद का समझा रहे हैं, ग्यान सागर हमें बेहद का ग्यान दे रहे हैं, बेहद का बरसा दे रहे हैं, उसकी बावजूद भी बाबा ने हमें जो इस स कालना देते हैं, हमें सुबह और गाने के द्वारा उठाते हैं, बाबा ने कोई पहनने ओडने में नहीं कहा, मना नहीं किया, बाबा ने सिर्फ और सिर्फ यह कहा है कि बचे, जो आपकी purity है न, वो उस अशरीरी आत्मा में purity होनी चाहिए, बाबा ने किसी बात में आपको नह नहीं होना है, आपने वो सामने वाले के साथ में तोड़ निफाने के लिए, दिखावे के लिए पहना है, ताकि सामने वाले का भी मन रह जाए और आपका भी चल जाए, लेकिन आपको दिखावे के लिए नहीं, बल्कि आप तो एक आत्मा है, सिर्फ आपको यह समझ कर सब करते हुए, मुझे परमातμα को याद रहे ना बाबाने अंदर कीıyorlar की बात करी है, इस शरीर के Purity and Purity की बाद बाबा नहीं कहते है, खान पान तो बाबा कहते है, ठीक है, कपड़े आधी पहनना भी ठीक है, लेकिन यदि आत्मा में पाँच वीकार की जरा भी गर्मी हैं, जरा भी प्राउड है, जरा भी भान है, देह भान काम, क्रोद, मोह, लोग, भेंकार का, तो फिर वो सब खान-पान, कुछ भी नहीं है. सबसे पहले आपके जो विचित्र का चित्रन है, उससे करना है, उसको प्योर करना है, नहीं हो, तो फिर देखी, जेनों में कह दिया कि जो निर्वस्त रहते हैं, उनको भगवान, माना, श्वैतामबर, बागामबर दोतर है के उसमें दिखाए हैं, तो क्या हम कपड़े उतार देंगे, नहीं, ये शरीर रूपी कपड़े को अलग रखना है, मन बुद्धी से इसे नहीं देखना है, मन बुद्धी से उस प्योर आत्मा को देखना है, लाइट के शरीर को देखना है, एक हमारे शरीर के अंदर और एक उस लाइट के शरीर के अंदर भी एक चोट ऐसा शरीर है, जो आत्मा कहलाता है, आच्छा, तो बाबा कहते हैं, इस तरह से, यह सब बातें जो भी है, तो यह बेट समझाने में, बाबा कहते हैं, डेड़ घंटा प्रोजर्ट दिखाना चाहिए, क्योंकि मनरशियन बातों में धख जाते हैं, स्टोरी तो कोई नहीं, यह तो इसमें कोई स्टोरी नहीं है, पहले जब लिखे, तब अंतर में आ सके, तो दिखाने के लिए टिकेट रखना चाहिए, पैसे वाली टिकेट नहीं, परन्तु एंट्री पास हो, बड़े-बड़े आदमियों को तुनी मंत्रन दे बुलाना चाहिए, बाबा ने कहा भले किसी मतलब ग्यान का जी पता ना हो, ऐसे आत्मा का ग्यान ना हो, लेकिन ऐसे चेहरों को, ऐसे बड़े लोगों को, ऐसे स्टेज पर उतारों मोबीस वालों एक्टर को, जिनकी आवाज से चारोत तरफ बाबा का नाम गुंच जाए, ताकि हर एक के कान में बाबा का नाम जिसको आप कल्प याद करते आये हैं, वो बेहद का बाप, वो सर्वात्माओं का पिता, इस संसार में भगवान आया है, इश्वर पढ़ानी आये हैं, इश्वर का संदेश जन जन तक जाए, फ्लाइट से गिराओ, परचे पटवाओ, घर घर जाओ, मंदरों में सेवा करो, लक्ष्मी नारायन के मंदिर में जाओ, मेलों में जाओ, कुम्ब के मेले में जाओ, जहां मन करें वहां जाओ, लेकिन मेरा परचे हर एक आत्मा तक पहुचना चाहिए, क्योंकि कल के लिए कोई ये दोश ना दे, कि मैं आया और मुझे पता नहीं चला, मेरे बच्चे ये ह बड़ों-बड़ों से opinion लिखाना है, जुंड के जुंड में कैसे लिखाएंगे और कैसी दिखाएंगे क्योंकि समझाना भी है, इसलिए पहले-पहले बड़े आदमियों को बुला कर लिखाना है, फिर general कर देना चाहिए, प्रदर्शनी में भी, ऐसे तो प्रोजेक्टर मे भी, ऐसे magazine में भी, इन अच्छी-अच्छी चित्रों को बना कर साथ-साथ समझानी लिखो, फिर किसको present दे देना चाहिए, हठियोग और राजियोग का contrast भी अच्छी तरह लिखना चाहिए, हठियोग में तो कहीं ये आसन बिचाओ, वो आसन बिचाओ, कहीं शरीर एक श्र योग है, बाबा हमें कर्म योगी, सहज योगी, राज योगी, राज रिशी, ना जाने बाबा ने कितना कितना हमें स्वामान दिये हैं, बाबा ने कहा है, बच्छे जब शरीर लिया है, तो कर्म करना ही पड़ेगा, चाहिए आप कितने भी critical situation में आप बिमार भी हैं, लेक बाबा ने कहा, राज योग और हठ योग कभी contrast प्रजेंट करना है, अच्छी तरह लिखना चाहिए, हठ योग भी एक प्रकार की हिंसा है, क्योंकि शरीर को कश्च देते हैं, और यहां बाबा, मैं आपका कैसे शुक्रिया करूं बाबा, नेशब तो हूँ बाबा, ये एक जन्म तो क्या बाबा, हम जन्म जन्म आपका कर्ज नहीं आदा कर सकते बाबा, इसलिए कहते हैं, माबा आपका कर्ज, बाब बच्चे कभी उतार नहीं सकते, ये है बेहद का कर्ज बाबा, ओ बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया ओ बाबा, देखो, बाबा कहते हैं, ह अहिंसक योग जो अती सहज है, ओ बाबा, चलते फिरते बाप को याद करते रहो, हिंसक और अहिंसक को भी सिद्ध करना है, कई तो शरीर की तंद रुस्ती के लिए क्रिया करते हैं, तो वह कोई फिर परमात्मा से नहीं मिलते, हट योग को भी योग कह देते हैं, योगा श्रम है न, यह है फिर सहज राज योग, इश्वर का सिखाया हुआ योग, तो यह है बहुत अच्छी तरह से समझाना चाहिए, बाबा कहते योग शब्द भी निकाल देना चाहिए, क्य और क्या करना है मन को कहा ले जाना है मन बुद्धी के विमान में बिठा करके उस रोहानी पिता के पास, तो जिनका बुद्धी योग सारा दिन जगमुई में होगा, वह क्या समझा सकेंगे, जिनकी बुद्धी में होगा की सर्विस करनी है, वह करेंगे, आठ गंटा फिर यह कमाई करनी चाहिए, यह है, बाबा कहते हैं, वह सब तो जिस्मानी कमाई है, यह है रूहानी कमाई, तो यह कमाई में बहुत ध्यान देना चाहिए, योग में बहुत प्रक्टिस करनी चाहिए, याद में रहना आसान नहीं है, बहुत प्रक्टिस चाहिए, सुबहोट बाप को बड़े प्यार से याद करना चाहे, जिनको बाप एक दो नमबर में रखते, वह भी याद नहीं करते हैं, भाशन थो बहुत अच्छा कर लेते हैं, परन्तु याद में नहीं रहते, आत्मा को याद से ही, बाबा तो कहते हैं कि आत्मा तो याद से ही उड़ेगी, ज् याद करते हैं तब तो जाते हैं, तो ज्यान की तो इसमें कोई बात ही नहीं, ध्यान तो एक पाई पैसे की बात हो जाती है, कईयों को तो फट से श्री कृष्न का साक्षातकार हो जाता है, कई बच्चियां लिखती हैं कि बाबा हमने आपको पहचाना है, वह ध्यान में प्र लिखती हैं हम बाबा को बहुत याद करते हैं ब्रह्मा बाबा देखिए व्यक्त थे तब अव्यक्त सेवा करते थे और अब जब अव्यक्त हैं तो व्यक्त में सेवा कर रहे हैं और जो कभी नहीं मिले उनको भी बाबा व्यक्त हो करके दिखते हैं अव्यक्त होते हुए तो बहुत याद करते हैं, ऐसे लिखते हैं, हम आप सिवर्सा लेकर ही छोड़ेंगे, आप तो जानते हैं, हम याद करते हैं, जब कहती हैं आप, तो शिप बाबा की याद आता है, शिप बाबा ही याद आयागा, तो बांधेली बच्चियां बहुत याद करती हैं, उतना सामने वाले भी याद नहीं करते जो सम्मुख बैठे हैं बाब के पास तो एक बात है याद कि फिर गांधी जी कहते थे कि राम राजी हो अभी तो रावड राज है इस पर तुम समझा सकते हो चड़ती कला तो परमात्मा ही करा सकते हैं बागे तो सब एक दोखों में गिराते ही रह भी जूंके मिसल ही चलता रहता है तो चड़ती कला एक के ही द्वारा होती है समझाने के लिए प्रोजेक्ट पर बहुत अच्छा है सेंटर भी बहुत बढ़ते जाएंगे बाबा कहते हैं कि हर एक भाशा में स्लाइट्स बनाते जाओ परंतु काम करने वाला ऐसा कोई है न अभी बाबा कहते हैं बनना हैं बना नहीं बाबा युक्ति तो बता देते हैं परंतु काम करने वाला चाहिए तो सर्विस बहुत बढ़ सकती है बच्छों को अपने भाई बेहनों पर बहुत रहम करना चाहिए बाबा रहम दिल है न मेरा आना भी भारत में ही होता है और ज गयाना मेरा नहीं होता, शिव जयन्ती भी भारत में मनाई जाती है, परंतु जानती नहीं है, समझू, क्राइस्ट की जयन्ती मनाते हैं, तो उनके कर्तव्य को जानते हैं, परंतु शिव का कर्तव्य नहीं जानती, वही पतित पावन है, भारत बड़ेती बड़ा तीर्थ है, गीता में श्री कृष्ण का नाम डालने से इतने बड़े तीर्थ भारत की महमागुम हो गई है देखो मुहम्मद गजनवी ने मंदिर लूटा था अगर उनको यह मालुम होता कि यह हमारे बाबा का मंदिर है तो लूटते थू रही अलाह के मंदिर को कौन लूटेगा जिसने स्वर्ग की स्थापना की अगर शीव बाबा को जाने तो कभी मंदिर को हाथ न लगाए भल वह शीव को माथा टेकते हैं परन्तु जान गए तो कभी न लूटे लेकिन जानते नहीं अज्ञान वश करते सिर्फ गीता में श्रीव पृष्ण का नाम डालने से यह सब कुछ हुआ है गीता खंडन होने से देखो क्या हाल हुआ है अगर शीव का नाम होता कि वही गती सदगती दाता है तो यह एक की है महिमा है अगर वह ना आता तो पावन कैसे बनते अब जो पावन ही नहीं है वो पावन कैसे बनाएगा भारत को कैसे स्वर्ग बना सकते यह गुप्त बात है ना जानते हैं हम तुर्गती में थे अब यहां बैठे हैं परन्तु जा रहे हैं बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए कि हम अपने लिए राजा इस्थापन कर रहे हैं तो औरों को भी रास्ता दिखा कर पलजा बनानी चाहिए घमंट करो लेकिन प्रमात्मा के ज्यान का घमंट करो आत्मा का घमंट करो शरीर का नहीं बड़ी मेहनत करनी चाहिए है तो बहुत सहच, सिर्फ बाप और वर्से को याद करो, स्वर्गों को याद करो, यह तो नर्क है हम सुकात भी बाबा ने समझाया है, हम सो देवता, हम सो शत्रिय, हम सो शुद्र, हम सो प्राम्मन और कोई तो इन सब बातों को समझते नहीं, तो विराड रोग में यह समझाना है कि हम सो देर्था बनते हैं। अब ही हम स्वर्ख में गई की गए, बहुत लोग पूछते हैं कितनी देरी है, बाबा खेते हैं, तुम अब तैयार कहां हुए हो, जो स्वर्ख में जासे को, ड्रामा तो बना हुआ है, जितने जितने स्थापना होती जा रही है, तो विनाश्च्वाला भी दीरे दीरे जा रही है, धर्मों में जगडा शुरू होता जा रहा है, पहले पार्टिशन थोड़े ही था, तुम जानते हो, पहले एक देवता धर्म था, गीत है न, आप मिले तो हम स्वर्ग का राज, योगबल से ले रहे हैं, बाहुबल से कोई ले नहीं सकता, उनके पास बाहुबल है, रशिया, अमेरिका अपस में मिल जाएं, तो सारा राज ले सकते हैं, परंतु ऐसा होता नहीं है, जब देवताओं का राज है, तो वहाँ क्रेश्वन बौधी नहीं होते हैं, आप देवता धर्मिती स्थापना हो रही है, भारत अविनाशी खंड है, बाप भी यहां आ सिखाया किसने और कैसे, वह नहीं जानते हैं, श्रे क्रिश्न तो योग नहीं सिखाया, वो तो खुद सीख रहे हैं, उनकी आत्मा तो स्वयम पुर्शार्थी आत्मा बन यहां बैठिया, तो बरंपिता प्रमात्मा ही योग सिखला रही हैं, यह कितनी आठपटी बात है, जो बुद्धी से खिसक जाती है, कई तो जानते भी छोड़ देते हैं, तब बाप कहते हैं, समझदार देखना हो तो यहां देखो, समझदार वर्सा लेते हैं, बेसमझ छोड़ देते हैं, स्वर्ग का वर्सा गावान देते हैं, महान मुर्ख, महान सुजान देखना हो तो यहां देखो, स्वर्ग में वह भी जाएंगे, परंधु प्रज़ा में जाएंगे, तुम जानते हो, सूरेवनशी, चंद्रवनशी प्रज़ा कैसे बनती है, बाप की गोध कह यहां मिलती है, न? स्वर्ग में नहीं मिलती बात की गोध, मूल बतन में गोद का हिसाब नहीं है क्योंकि वहां तो शरीर नहीं होता बच्च जब ठैदा होता है तो गुरू की गोद में देते हैं समझते हैं गुरू की गोद में नहीं गया तो दुरगती को पाएगा छोटी बच्चे को भी गुरू करा देते हैं गुरु विगरगती नहीं, अब कौन सा गुरु, कौन सा ग्यान ये तो कोई जानता ही नहीं है, तो यह गुरुओं ने समझाया है, पता नहीं कब शरीर छूट जाए, वहां तो चन्मले फिर गुरु के पास जाते हैं, यहां तिनों गम माइंड हैं, ओ बाबा, वाह बाबा, को बाब है, कहते हैं, हाँ, आच्छा, शिप बाबा को टीचर है, गुरु है, नहीं, सिर्फ माबाब मिलते हैं, यह गुहा हिसाब है, बाब बच्चों पर, बच्चे बाब पर बलिहार जाते हैं, लौकिक में बच्चे बाब पर बलिहार नहीं जाते हैं, बाब जाते हैं, तो यह समझने की बात है कि बरोबर प्रमात्मा बाप, टीचर, सत्गुरु है, उनसे ही वर्सा मिलता है, आच्छा, मीठे मीठे सी की लाधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप, दादा का याद प्यार और गूड मौनिंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्त हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात, पिता, बाप, दादा को याद प्यारो, गूड मौनिंग, शुक्रिया बाप, मीठे बाप, प्यारे बाप, सबका साथी, सबका साहारा, मेरा बाबा, सबका बाबा धारणा के लिए मुख्य सार बेला बाबा ने कहा स्वादर्शन चक्रधारी बनना है हम प्रामभन चोटी हैं इश्वरिय सामप्रदाई के हैं इस नशे में रहना है दूसरा अपना समय बाप की याद में सफल करना है रोहानी सर्विस में बिजी रहना है बाप पर पूरा पूरा बलिहार जाना है आधा धूरा नहीं पूरा वर्दान है वर्दानी बाप का वर्दाता ने कहा एक रस्थिती के आसन पर मन बुध्धी को विठाने वाले सच्चे तपस्वी भव तपस्वी सदा आसन धारी होते हैं वे कोई न कोई आसन पर बैठ कर तपस्या करते हैं आप तपस्वी बच्चों का आसन है एकर स्थिति पर फुरिष्टा स्थिति इनी श्रेश्ट स्थितियों के आसन पर स्थित होकर तपस्या करो जैसे स्थोल आसन पर शरीर बैठता है ऐसे श्रेष्ट स्थति के आसन पर मन बुद्धी को बिठा दो समझा बाबा क्या दे रहे वर्दन और जितना समय चाहो जब चाहो आसन पर बैठ जाओ आसन पर आपका मन हो तो बाब की याद में बैठ जाओ आपका मन हो तो सतियोग में घूमा आपका मन हो तो त्रेता में घूमा आपका मन हो तो तीनो कालों का चक्र लगा लो है ना तो इस तरह से जब चाहो जहां चाहो बैठ जाओ इस समय श्रेष्ट स्थिति के आसन पर बैठने वालों को भविश्य में राज का सिंहासन प्राप्त होता है स्लोगन दूसरे के विचारों को अपने विचारों से मिला कर सर्व को सम्मान देना ही माननीय बनने का साधन है। ओम शांती, शुक्रिया बाब दादा, शुक्रिया आप से भी बाई बेनों के सनेह का प्यार का, आप सदा बाब के साथ का अनुभव करती रहें, बाबा हर्शन हर पल आपको सहायता बन करके अधरश शक्ति साथ सदा अनुभव होती रहें, यही शत्रशाया आपके साथ चले यही मेरी कामना है, यही बाबा से अरजी है कि बाबा आप सब बच्चों के साथ में सदा साथ घड़े रहे हूं, शान्ती, गुटनाइट बाब दादा, शुक्रिया